हेलो फ्रेंड्स मैं सत्या पांडे माया क्रेटिव गार्डन में आपका हार देख स्वागत करती हूँ और दोस्तों आज जो मैं जानकरी आप से शेयर कर रही हूँ वो है ये गोबर की खाद और गोबर की खाद का दोस्तों बहुत ही महत्पूर्ण योगदान है हमारी किचन गार्डनिंग हो या टेरेस गार्डनिंग हो किसी भी प्रकार की गार्डनिंग हो जो बालकनी में हम गार्डनिंग करते हैं किसी भी प्रकार की गार्डनिंग के लिए ये गोबर की खाद का ज और flowering और all over उसकी growth के लिए जो है ये खाद जो है एक best खाद मानी जाती है और जो बिलकुल organic है जिसमें किसी भी प्रकार का कोई भी chemical use नहीं किया जाता है तो ये जो गोवर की खाद है इसकी बहुत से फाइदे हैं दोस्तों पहला कि ये बहुती easy available होती है और आपने देखा ह होगा जो हमारे घर के आसपास अगर गोशाला वगरा है गोशाला वगरा नहीं भी होती है दोस्तों तो अगर जैसे बहुत सारे हमारे उधर जो है गाउं वगरा का इलाका होता है जहां पर गाए वगरा लोग पालते हैं तो वो लोग भी जो है इसको बेचना पसंद करते ह वो इसको बेचते हैं तो हम जो है महां से भी इसको असानी से ला सकते हैं और ये बहुती असानी से मिल जाता है और बहुती कम पैसों में कम खर्च में हमारा काम बन जाता है महंगे महंगे हमें कैमिकल फटलाइजर हो या कमपोस्ट लेने की अवश्यक्ता नहीं पड़ती है तो मैं जादत तर अपने प्लांट में दोस्तों, गोबर की खात का ही परियोग करती हूँ, जब से गार्डिनिंग करनी हूँ तब ही से मैं गोबर की खात को first priority में रखती हूँ, गोबर की खात का ही उप्योग करना पसंद करती हूँ, क्योंकि इसके अगर फायदे नहीं हैं दोस्तों अगर यह हमें फायदा ने देगी तो हमें नुकसान भी नहीं देगी हमारे प्लांट को तो इसी लिए मैं इसका उपयोग करना अच्छा समझती हूँ और इसका ही उपयोग मैं अपनी गार्डिंग में करती हूँ दोस्तों ये जो आप गोबर की खाद देख रहे हैं ये अभी बिल्कुल तैयार नहीं है हमारे प्लांट को देने के लिए बिल्कुल अभी कच्छी गोबर की खाद आप देख रहे हैं, यह देखए कितनी गीली है, यह देखे, बिल्कुल इसमें अभी जो है, यह बिल्कुल गीलापन है, इसके अंदर यह देखे तो ये जो गोबर की खाद है ये फाइदा तो बाद में पहुँचाएगी दोस्तों हमारे प्लांस में नुकसान पहले पहुचा देगी अगर हम इस तरीकी की गोबर की खाद का उप्योग अपने प्लांस में करते हैं आप देख रहे हैं ये बिल्कुल गीली है ये गोबर की और ये हमारे प्लांट के लिए बिल्कुल भी उपयोगी अभी नहीं है तो इसका उपयोग हमें अभी अपने प्लांट में बिल्कुल भी नहीं करना है नहीं तो हमारे प्लांट जो है नुकसान में चले जाएंगे तो इसको जो है दोस्तों इसको जो है हमें अब जो है इसको decompoost करना चाहिए इसको जब हम decompoost करेंगे अच्छे से तो एक हमारी बहुत अच्छी सी compost त्यार हो जाएगी और इसको decompoost करने के लिए दोस्तों कम से कम एक महीने का time लग जाता है हो सकता है पांच या दस जिन पहले भी त्यार हो सकती है और 5-10 जिन बाद भी त्यार हो सकती है तो इसको थोड़ा सा समय लगता है और समय हमें देना भी चाहिए क्योंकि हम एक अच्छी सी कंपोस त्यार करने हैं तो इसके लिए हमें ये मैंने दोस्तों आप इसको जैसे किसी भी छोटी बकेट हो या किसी भी प्रकार के कट्टे में भी कर सकते हैं तो मेरे पास ये जो है जो है होल भी किये मैं मैं आपको शायद क्योंकि ये भी कंटेनर भरा हुआ है तो मैं दिखा ना पाऊंगी आपको तो इसमें मैंने जो है आठ से छे से आठ जो है hole किये वे काफी अच्छे क्योंकि जब इसमें हम पानी डालेंगे तो वो पानी जो है हमारा जो है liquid fertilizer बन जाएगा और liquid fertilizer को हम अपने plants में उप्योग कर सकते हैं एक मग्या लेंगे इसका liquid fertilizer का और 10 मग्ये हम लेंगे normal पानी का तो मैं ये जो मेरी bucket है इस bucket के नीचे मैं ये bucket इसके नीचे container के नीचे ये bucket लगा दूँगी ताकि जो liquid होगा वो इस bucket में इखटा होता रहेगा तो ये जो है इसमें दोस्तों हर 15 days में मैं थोड़ा सा पानी का स्प्रिंकल करती रहूंगी जैसे आज मैं इसमें डालूंगी पानी तो हर 10 दिन के बाद फिर और 10 दिन बाद फिर तो इस तरह के से हर 10 दिन के अंदर मैं पानी का स्प्रिंकल इसमें करती रहूंगी थोड़ा स इसको जो है गीला पन भी देते रहना है हमें इस गोबर की खाद को तब ही ये जो है एक अच्छे से डिंग कमपोस्ट हो पाएगी अभी ये बिल्कुल भी त्यार नहीं है हमारे प्लांट्स को देने के लिए क्योंकि इसमें जो ये गीला गोबर है दोस्तों इसमें जो है आम यह नदिग्क पोशक तत्म है जो इसमें पाए जाते है और यह हमारे सभी प्लांट्स के लिए बहुत ही उपज़ियोगी है आप किसी भी प्लांट्स में इसका उप्योग बहुत ही असानी से और नी संकोच कर सकते हैं दोस्तों नी hunकोच कि आपको डरने वाली कोई बात नहीं है कि हमारे plants इससे खराब तो नहीं हो जाएंगे या ऐसा कुछ भी नहीं है इससे आपके plants कभी खराब नहीं होंगे यह गोबर की खाद है जो बिल्कुल organic है without chemical chemical में थोड़ा डर लगता है दोस्तों मुझे भी लगता है अगर मैं chemical वगर अपने plants में use करूँ तो मुझे भी लगता है तो इसी लिए मैं जो है गोबर की खाद का ही उपयोग करना पसंद करती हूं या फिर जो kitchen waste से जो मैं compost बनाती हूं वो भी मैं बनाती हूं तो मैं उसका भी उपयोग करती रहती हूं मैं दो ही चीज़ का उपयोग ज़्यादा पसंद करती हूं गोबर की खाद और जो हम kitchen waste से बनाते हैं compost उसका भी परियोग में करना पसंद करती हूं और दोस्तों ये कम खर्च में मिल जाती है इसमें ज़्यादा पैसे भी हमें लगाने नहीं पड़ते हैं और बिल्कुल और गनिक है और बिल्कुल असानी से कोई मेहनती नहीं है इसको बनाने के लिए तो ये जो है दोस्तों ये हमारे प्रांड्स के लिए बहुती अच्छी साबित हुई है तो ये आप असानी से बना सकते हैं आपको इसको कुछ नहीं करना है बस आपको और जब ये दोस्तों बिल्कुल जब त्यार हो जाती है इसमें से एक जो है गोबर की खाद में से एक दुरगंद आती है वो कंपोस्ट में कंवर्ट हो जाती है तो उसकी जो दुरगंद है वो बिल्कुल खतम हो जाती है उसमें से दुरगंद बिल्कुल भी नहीं आती है और वो बिल्कुल आप इसका कलर देखिए कि इसका कलर कैसा है इसका कलर है मट मैला जैसे होता है वैसा कलर है लेकिन जब decompose हो जाएगी तो इसका color कुछ इस प्रकार का होगा दोस्तों ये देखिए आप ये मैं आपको दिखाऊँ ये मेरा जो है इसका धक्कन है तो मैं इसी में आपको जो है ये निकाल के दिखा रही हूँ ये देखिए ये गोबर की खाथ का ही जो है decompose है और आप देखिए बिल्कुल बुरबरी हो गई है पहली पहचान इसकी बिल्कुल बुरबरा पन है और ये बिल्कुल black हो चुकी है ये देखिए बिल्कुल black है dark brown हो चुकी है बिल्कुल और बिल्कुल बुरबरी बन चुकी है और इसमें आप कोई भी दुरगंद किसी भ किस प्रकार का होगा ये देखिए ये है ये देखिए काला सोना जिसको हम बोलते है न ये देखिए ब्लैक की ये ये आप देख रहे हैं कुछ इस प्रकार का बनेगा ये हमारा ये देखिए ये आप देख रहे हैं ये ऐसी ऐसी कमपोस्ट बनेगी हमारी एक महीने बाद या जबा महीने भी हो सकते हैं दोस्तों ये डेखिये कुछ इस प्रकार बनेगी है और बिल्कुल चिपकेगी नहीं आपके हाथों में ये देखिए, साफ हाथ हो चुके है मेरे, देखिए, है मेरे हाथों में, नहीं है न, तो बिल्कुल ऐसी बनेगी, और आप अभी ये देखिए, ये भी किस कंडेशन में है, है न, और ये हमारी किस कंडेशन में हमको एक मही यह बार मिलेगी तो करना यह है दोस्तों कि हमें यह पानी लेना है और यह देखिए यह पानी मैं जो है इस तरीके से अच्छे से इस पूरे गोबर को हमें अच्छे से भिगा देना है इस पानी को इस पानी से अच्छे से इस गोबर को पूरा भिगा देना है और हर 10 दिन में इसको मैं जो है इस तरह किसी स्प्रिंकल इस पर करती रहूंगी तो बस ये है दोस्तों आज की मेरी जानकारी और इसका जो लिक्विट होगा वो भी मैं यूज करूंगी तो दोस्तों ये ठी मेरी आज की मैंत्पूंट जानकारी और मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी ओ तो प्लीज लाइक деле सबस्क्राइब जरूर कर देजिए गा अपने रिशेटिव में कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में भी कर सकते हैं तो अच्छा दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे एक अगली वीडियो में बाय दोस्तों हैपी गार्डनिंग